वेलकम, नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत करता हूं आपके अपने YouTube channel electrical Kalyug YouTube channel में आप सभी का स्वागत है। तो आप यहां पर देख सकते हो आज ही हमारे पास एक solar smu यानी कि solar mangment unit. तो ये दोस्तों आप कहां पर उपयोग में ला सकते हो, इसके सभी फीचर्स बताने वाले हैं इसी वीडियो में। तो दोस्तों इस वीडियो को पूरा आप देखिए। यदि दोस्तों आपको ये वीडियो पसंद आए तो प्लीज हमारे YouTube channel electrical Kalyug YouTube channel को प्लीज सब्सक्राइब कर दीजिएगा। इस वीडियो को लाइक करना मत भूलिएगा और यदि आपके मन में कोई भी प्रश्न उठ रहा हो तो हमारे कमेंट बॉक्स में जाकर कमेंट कर सकते हो, उसका हम उत्तर जरूर देंगे। तो चलिए इस वीडियो की शुरुआत करते हैं। तो ये रहा हमारे पास solar smu. तो इस solar smu का उपयोग हम वहां पर करते हैं जहां पर एक नॉर्मल inverter लगा हुआ है, solar inverter नहीं लगा हुआ है। यदि आपके घर में नॉर्मल inverter लगा हुआ है और आप सोलर पैनल लगवाने की सोच रहे हो तो दोस्तों सोलर पैनल लगवाने की सोच रहे हो तो आपको एक solar inverter खरीदने की जरूरत पड़ेगी। पर आपके घर में एक purana inverter लगा हुआ है जो कि आपकी बैटरी को डायरेक्ट एसी लोड से चार्ज करता है, तो दोस्तों यदि आपको वो inverter नहीं बदलना है तो आप एक solar smu खरीद लीजिए। इस solar smu को अपने inverter के साथ कनेक्ट करोगे तो आपका जो पुराना वाला inverter है वो एक solar inverter में बदल जाएगा। ये दोस्तों जो आपका solar mangment unit आपकी जो सोलर से आने वाली पावर को ये मैनेज करेगा और आपके जो एसी लोड से आपकी जो बैटरी चार्ज होती है उसको भी ये मैनेज करेगा, इसलिए इसको solar mangment unit बोला जाता है। ये आप यदि आप अपने घर में ये लगवाते हो और यदि आपके पास purana inverter है तो वो एक solar inverter में बदल जाएगा। तो ये इसका काम होता है। तो इसके बारे में सबसे पहले हम यहाँ पर जानकारी ले लेते हैं। तो सबसे पहले यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा एक डिजिटल डिस्प्ले। इस डिजिटल डिस्प्ले के अंदर आपको यहाँ पर सभी वोल्टेज, एम्पियर, लोड यहाँ पर सभी आपको यहाँ पर शो होंगे। तो यहाँ पर आप देख सकते हो चार यहाँ पर इंडिकेशन लाइट लगी हुई है, एसी, बीपी, एसआर और पीआर। तो एसी का मतलब होता है, आप समझ सकते हो, तो एसी का मतलब होता है लाइन, फिर बीपी का मतलब होता है बाईपास, एसआर का मतलब है सोलर पैनल और पीआर का मतलब होता है यहाँ पर पोलैरिटी। तो जब भी आप इस हमारे solar smu के साथ कोई भी बैटरी को कनेक्ट करते हो या फिर आपके सोलर पैनल को कनेक्ट करते हो जी वो उल्टे लग जाते हैं, तो यहाँ पर आपका जो यहाँ पर ये पोलैरिटी वाला यहाँ पर आपको यहाँ पर सिग्नल देगा, मतलब पोलैरिटी वाला यहाँ पर जो एलईडी लाइट है वो इंडिकेट करेगी। एसआर मतलब जब भी इसके अंदर सोलर से पावर आएगी तो ये एसआर वाली लाइट जलेगी। बीपी जब भी इसके अंदर बाईपास करोगे, बाईपास को भी मैं आपको बताऊंगा कि बाईपास कैसे काम करता है। यदि आप दोस्तों यहाँ पर एसी सप्लाई दोगे इसके अंदर तो यहाँ पर आपको एसी वाला यहाँ पर लाइट इंडिकेशन देगा। तो सबसे पहले इसके बारे में और जानकारी ले लेते हैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हो यहाँ पर एक स्टिकर लगा हुआ है, ये रहा दोस्तों स्टिकर solar mangment unit का। तो यहाँ पर मॉडल नंबर लिखा हुआ है Z R S twenty A twelve slash twenty four volt. तो मतलब दोस्तों ये ट्वेल्व वोल्ट को भी सपोर्ट करता है और ट्वेंटी फोर वोल्ट को भी सपोर्ट करता है ट्वेंटी एम्पियर के साथ। यहाँ पर आप देख सकते हो battery twelve volt slash twenty four volt auto. आप इसके साथ ट्वेंटी फोर वोल्ट की बैटरी को भी आराम से कनेक्ट कर सकते हो और ट्वेल्व वोल्ट की बैटरी को भी आराम से कनेक्ट कर सकते हो। दोनों को ये ऑटो सेंस कर लेगा जब भी आप इसके साथ यहाँ पर कनेक्ट करोगे। तो यहाँ पर आप देख सकते हो सोलर चार्जर ट्वेंटी एम्पियर, मतलब आप इसके साथ सोलर मतलब सोलर चार्जर का मतलब ये होता है कि आप इससे ट्वेंटी एम्पियर तक के सोलर पैनल को कनेक्ट कर सकते हो, चाहे वो ट्वेल्व वोल्ट में हो चाहे वो ट्वेंटी फोर वोल्ट में हो।
यहाँ पर आप देख सकते हो इसकी वीओसी यहाँ पर देख सकते हो ट्वेल्व वोल्ट में ट्वेंटी फाइव है और यहाँ पर ट्वेंटी फोर वोल्ट में फोर्टी फाइव है। यहाँ पर इसकी आप देख सकते हो वीएमपी देख सकते हो ट्वेल्व वोल्ट में अट्ठारह से बीस वोल्ट है और यहाँ पर चौबीस वोल्ट में अट्ठाईस से बत्तीस वोल्ट है। यहाँ पर एसी लोड कैपेसिटी देख सकते हो, इसकी टेन एम्पेयर की एसी लोड कैपेसिटी है। जब भी आप इसके साथ यहाँ पर कनेक्ट करोगे बैटरी को तो टेन एम्पेयर से आपकी जो आपका जो inverter है उसको यहाँ पर टेन एम्पेयर तक का यहाँ पर आराम से यहाँ पर पावर दे देगा। यहाँ पर आप देख सकते हो एसी इनपुट यहाँ पर देख सकते हो 220 वोल्ट 50 हर्ट्ज और आउटपुट भी इतना ही है 220 वोल्ट 50 हर्ट्ज। यहाँ पर आप देख सकते हो एमएफजी यहाँ पर मतलब जिसके बनाने की तारीख है, बनाने का ईयर यहाँ पर छपा हुआ है नवंबर 2020। बाकी यहाँ पर इसके सीरियल नंबर यहाँ पर आप देख सकते हो, इसका सीरियल नंबर भी यहाँ पर आराम से यहाँ पर पढ़ सकते हो। ये है दोस्तों हमारे पास जैन सोलर कंपनी का, आप किसी भी कंपनी का खरीद सकते हो, जो भी आपको अच्छा लगे वो कंपनी का आप यहाँ पर solar smu यहाँ पर आराम से खरीद सकते हो और अपने नॉर्मल inverter को एक solar inverter में बदल सकते हो। आपको कोई भी अलग से solar inverter लेने की जरूरत नहीं है साहब। तो ये दोस्तों जब भी आप अपने inverter के साथ लगाओगे वो एक solar inverter आराम से बन जाएगा। तो अब बात करते हैं इसके यहाँ पर कनेक्शन की, तो आपको कनेक्शन कैसे करना है। यदि आपके पास एक नॉर्मल inverter है तो आप उसके कनेक्शन कैसे करोगे इसके साथ में। तो सबसे पहले यहाँ पर आपको दिखेगा एक पावर कोड। तो जब भी आप अपने आपके जो inverter होता है, purana inverter होता है, उसको आपको एसी के साथ सप्लाई देनी पड़ती है। तो उसका जो प्लग होता है, जो आपका नॉर्मल inverter का जो प्लग होता है, उसको निकाल देना है और इसके उसको उसके स्थान पर आपको ये वाला प्लग आपको यहाँ पर लगाना है। फिर जो आपका जो inverter का जो प्लग रहेगा उसको आपको यहाँ पर इस सॉकेट में यहाँ पर लगाना लगाना पड़ेगा। यहाँ पर लिखा हुआ है एसी आउट, तो उसको यहाँ पर आपको यहाँ पर लगाना पड़ेगा और इसको आपको एसी सॉकेट में यहाँ पर लगाना पड़ेगा। फिर बारी आती है आपके सोलर पैनल के। सोलर पैनल को आपको यहाँ पर कहाँ पे कनेक्ट करना है, तो यहाँ पर लिखा हुआ है बैटरी पीएल और कॉमन, तो मतलब यहाँ पर बैटरी का नेगेटिव पॉइंट। फिर यहाँ पर लिखा हुआ है पीएल, पीएल मतलब होता है पैनल, मतलब पैनल का यहाँ पर नेगेटिव नेगेटिव वायर यहाँ पर लिखा हुआ है माइनस माइनस और यहाँ पर यहाँ पर लिखा हुआ है प्लस। तो कॉमन का मतलब है जो आपके सोलर पैनल के पॉजिटिव और आपका बैटरी का पॉजिटिव, यहाँ पर आपको कनेक्ट करना है कॉमन में। फिर आपका आ जाएगा दोस्तों यहाँ पर पैनल के नेगेटिव, पैनल का नेगेटिव आपको यहाँ पर बीच में कनेक्ट करना है और बैटरी का जो नेगेटिव होता है उसको यहाँ पर सबसे पहले फर्स्ट वाले यहाँ पर पॉइंट पे यहाँ पर कनेक्ट करना है। ये आपका यहाँ पर बैटरी के भी कनेक्शन हो गए और ये सोलर पैनल के भी कनेक्शन हो गए। अब यहाँ पर लिखा हुआ है मेंस और सोलर। जब भी आपकी बैटरी को सोलर से चार्ज करना हो तो आपको सबसे पहले सोलर वाले इसमें आपको जो बटन है इसको यहाँ पर सोलर पर रखना है, तो आपका भी जो बैटरी होगी वो सोलर पर चार्ज होगी। यदि आप ये नहीं चाहते हो कि आपकी बैटरी यहाँ पर सोलर पर चार्ज ना हो, आपको पर मतलब आपकी जो बैटरी है उसको अपन आपको मेन से चार्ज करना है, मतलब एसी सप्लाई से चार्ज करना है, तो यहाँ पर उसको मेंस पे करना होगा। आप उसको ऊपर कर दीजिए तो यहाँ पर आपकी जो बैटरी होगी वो मेंस पर मतलब मेन पर चार्ज होगी, मतलब एसी सप्लाई से आपकी बैटरी यहाँ पर चार्ज होगी। तो एक यहाँ पर आपको बैटरी कनेक्शन हो गया इसके साथ। फिर आपको जो inverter है, जब आपका inverter रहेगा तो जो inverter के कनेक्शन भी आपको बैटरी से करने पड़ेंगे और बैटरी का कनेक्शन भी आपको इस solar smu के साथ भी यहाँ पर कनेक्ट करना पड़ेगा। जब भी आपकी बैटरी यहाँ पर मेन से चार्ज होगी तो आपका inverter आपकी बैटरी को चार्ज करेगा। जब आप यहाँ सोलर पे करोगे तो ये आपका जो solar smu होता है ये आपकी बैटरी को चार्ज करेगा। तो इस प्रकार से आप यहाँ पर अपने purana inverter को एक solar inverter में बदल सकते हो। तो यहाँ पर लिखा हुआ है दोस्तों बीपी मतलब बाईपास। जब भी आप इसको यहाँ पर सोलर पे लगाओगे तो यहाँ पर आपका जो ये इंडिकेशन लाइट है दोस्तों यहाँ पर बाईपास हो जाएगी। मतलब यहाँ पर आपकी जो, जो यहाँ पर दोस्तों यहाँ पर देख सकते हो सोलर वाला इंडिकेशन लाइट यहाँ पर जल रहा है, तो मतलब कि बैटरी यहाँ पर सोलर पर यहाँ पर चल जाएगी। जब इसको यहाँ पर ऊपर करोगे तो मेंस पे लाओगे यहाँ पर बाईपास वाली लाइट जल जाएगी, मतलब बाईपास से आपकी जो बैटरी डायरेक्ट बाईपास हो जाएगी। जो आपका inverter है वो आपकी बैटरी को चार्ज करेगा, ना कि सोलर से आपकी बैटरी यहाँ पर चार्ज होगी। तो इस प्रकार से आप इसके कनेक्शन कर सकते हो। सभी इन्फॉर्मेशन आपको इस डिस्प्ले के अंदर देखने को मिलेगी। तो इस प्रकार से आप एक नॉर्मल inverter को अपने solar inverter में बदल सकते हो। तो दोस्तों आपको ये वीडियो कैसा लगा? यदि दोस्तों आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज हमारे YouTube channel electrical Kalyug YouTube channel को प्लीज सब्सक्राइब कर दीजिएगा। इस वीडियो को लाइक करना मत भूलिएगा। तो चलिए दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ। जय हिंद।